बेटा लास्ट लेक्चर में जो है वो हम लोगों ने indicators के बारे में बात की थी, क्या देखा था कि एसिड्स और बेसिस को किस तरीके से जो है वो हम लोग डिटेक्ट कर सकते हैं। आज का जो मेन लेक्चर चैप्टर थ्री के अंदर जो है वो रहने वाला है, वो बेसिकली हम लोग कॉन्सेप्ट्स ऑफ सॉल्ट्स देखने वाले हैं। सॉल्ट्स क्या होते हैं, कितने टाइप्स के होते हैं और किस तरह से हम लोग उनको जो है वो प्रिपेयर कर सकते हैं। तो चलिए बेटा, सबसे पहले सॉल्ट्स को समझने के लिए हम लोग बात करेंगे Neutral Solution के बारे में। देखो बेटा, एक सॉल्यूशन होता है Acidic Solution. Acidic Solution कौन सा होता है? जिसके अंदर H पॉजिटिव आयंस जो है वो रिलीज होते हैं। एक होता है हम लोगों के पास Basic Solution. Basic Solution कौन सा होता है? OH नेगेटिव आयंस जिसके अंदर जो है वो रिलीज होते हैं। अब एक सॉल्यूशन रहता है जो ना तो एसिडिक सॉल्यूशन वाली प्रॉपर्टीज को शो करता है, ना ही वो बेसिक सॉल्यूशन वाली प्रॉपर्टीज को शो करता है। इस तरह के सॉल्यूशन को हम लोग जो है वो Neutral Solution बोल देते हैं। तो solution which does not change the colour of the litmus paper and shows the property of neither acid nor base is called neutral solution. मतलब ऐसा सॉल्यूशन जो Litmus paper को जो है वो चेंज नहीं कर रहा। अब सबको मालूम है कि जो एसिड्स होते हैं उसके अंदर हम लोगों के पास जो ब्लू लिटमस है वो किसके अंदर चेंज हो जाता है? रेड के अंदर चेंज हो जाता है। और जो बेसिस होते हैं उसके अंदर रेड लिटमस जो है वो हम लोगों के पास किसके अंदर चेंज हो जाता है? ब्लू के अंदर चेंज हो जाता है। तो एसिडिक और बेसिक सॉल्यूशन की कैरेक्टरिस्टिक है कि जो Litmus paper का कलर है उसको वो चेंज करते हैं। लेकिन Neutral Solution ऐसे सॉल्यूशंस हैं जो कोई चेंज Litmus paper के अंदर जो है वो नहीं करते हैं। ना तो वो एसिडिक सॉल्यूशन वाली प्रॉपर्टीज को शो कर रहे हैं, ना ही वो बेसिक सॉल्यूशन वाली प्रॉपर्टीज को शो कर रहे हैं। इसका एक बेस्ट उदाहरण या एग्जांपल हम लोग बात करेंगे। अगर मैं सॉल्ट NaCl को पानी के अंदर डाल दूं, वाटर के अंदर जो है अगर मैं मिक्स कर दूं, तो बेटा जी ये ना तो एसिडिक कैरेक्टरिस्टिक्स को शो कर रहा है, ना ही ये बेसिक कैरेक्टरिस्टिक्स को जो है वो शो कर रहा है। इसका एक और बहुत अच्छा एग्जांपल है, that is distilled water. Distilled water क्या होता है? जिसके अंदर आयंस की कॉन्सेंट्रेशन बहुत कम रहती है, ठीक है, एकदम प्योर वाटर को distilled water बोल देते हैं। प्योर वाटर की कैरेक्टरिस्टिक है ना तो वो एसिडिक प्रॉपर्टीज को शो करेगा, ना ही वो बेसिक प्रॉपर्टीज को जो है वो शो करेगा। आई होप बेटा जी ये क्लियर है। नेक्स्ट बात करेंगे बेटा हम लोग Neutralisation reaction की। तो हम लोगों ने Neutral Solution के बारे में जो है वो बात की। अब क्वेश्चन ये आता है कि Neutral Solutions हम लोग प्रिपेयर कैसे करते हैं। तो देखो बेटा जी, हमारे पास क्या कॉन्सेप्ट है, अगर मैं एसिड को जो है वो किसके साथ मिक्स करूं, बेस के साथ मिक्स करूं, तो हम लोगों के पास एक जनरल रिएक्शन जो है वो क्या होती है, सॉल्ट प्लस वाटर का फॉर्मेशन जो है वो हम लोगों के पास रहता है। तो जब भी कोई एसिड बेस के साथ रिएक्ट करता है तो हम लोगों के पास जो है वो सॉल्ट का फॉर्मेशन होता है। ऐसी रिएक्शन को हम लोग Neutralisation reaction जो है वो बोल देते हैं। इसको Neutralisation reaction क्यों बोलते हैं बेटा? क्योंकि जो सॉल्यूशन हम लोगों के पास बाद में फॉर्म हो रहा है that solution is ना तो वो सॉल्यूशन बेटा जी हमारे पास एसिडिक है, ना ही वो सॉल्यूशन हमारे पास जो है वो क्या है हम लोगों के पास नाइदर एसिडिक नॉर बेसिक। तो क्योंकि Neutral Solution का फॉर्मेशन जो है वो हो रहा है, इसीलिए इसको हम लोग जो है वो Neutralisation reaction जो है वो बोल देते हैं। अब इसका एक बेस्ट एग्जांपल, जैसे फॉर एग्जांपल मान लो एक मैंने एसिड ले लिया, हाइड्रोक्लोरिक एसिड, इसके अंदर बेटा जी मैं मिक्स कर रहा हूं क्या, NaOH। इसको मिक्स करने के बाद हम लोगों के पास किस चीज का फॉर्मेशन हो रहा है, NaCl का प्लस फॉर्मेशन हो रहा है किसका, वाटर का। तो यहाँ पे देख लो, ये हम लोगों के पास एक एसिड है, ये हम लोगों के पास एक बेस है, यहाँ पे हम लोगों के पास सॉल्ट फॉर्म हो रहा है, साथ में ही हम लोगों के पास जो है वो वाटर का फॉर्मेशन हो रहा है। तो कॉन्सेप्ट क्या है, सॉल्ट जो है वो नाइदर एसिडिक नॉर बेसिक वाली कैरेक्टरिस्टिक रखता है, लेकिन जरूरी नहीं है Acidic Salts भी होते हैं, Basic Salts भी होते हैं। नेक्स्ट स्लाइड्स के अंदर जो है वो हम लोग इसको डिस्कस करने वाले हैं। तो बेसिकली Neutralisation reaction के अंदर क्या हो रहा है आप इसको ध्यान से समझो। देखो बेटा, ये HCl जो है इसके अंदर हमारे पास H पॉजिटिव प्रेजेंट है और ये जो बेस NaOH है इसके अंदर हम लोगों के पास OH नेगेटिव प्रेजेंट है। दोनों आपस में कंबाइन करके वाटर का फॉर्मेशन कर रहे हैं और सॉल्यूशन के अंदर जो H पॉजिटिव और OH नेगेटिव थे वो आपस में कंबाइन कर जाते हैं, वाटर का फॉर्मेशन हो जाता है। इसीलिए इसको हम लोग Neutralisation reaction बोलते हैं, क्योंकि सॉल्यूशन की टेंडेंसी रहती है, क्योंकि H पॉजिटिव OH नेगेटिव तो रिएक्ट करके वाटर में चेंज हो गए, इसका मतलब अब वो सॉल्यूशन एक कैरेक्टरिस्टिक रखता है कि वो ना तो एसिडिक है ना ही जो है वो हम लोगों के पास बेसिक है। लेकिन इसके पीछे भी एक कॉन्स्टेंट है जो कि मैं अभी फर्दर इस लेक्चर के अंदर ही डिस्कस करने वाला हूं। बाकी कुछ और रिएक्शंस हम लोग देखते हैं नेक्स्ट स्लाइड्स के अंदर मैंने लिखी हुई है। चलिए बेटा जी यहाँ पे बात करते हैं हम लोग। जैसे ही मैंने डिस्कस कर ली HCl, NaOH डाला, NaCl और वाटर का फॉर्मेशन होगा। ऐसी देख लो, ये हमारे पास किंग ऑफ एसिड्स है सल्फ्यूरिक एसिड, इसके अंदर हमने KOH डाला तो इसका जो रिस्पेक्टिव सॉल्ट है पोटाशियम का सल्फेट बनेगा, प्लस साथ में जो है वो बेटा जी हमारे पास वाटर का फॉर्मेशन जो है वो हो जाएगा। तो ये हमारे पास एक सॉल्ट वाली कैरेक्टरिस्टिक जो है वो रखेगा और ये हम लोगों के पास क्या है, वाटर जो है वो फॉर्म हो जाएगा। इस तरह की रिएक्शंस को हम लोग जो है वो Neutralisation reaction बोलते हैं। और न्यूट्रलाइजेशन का जो आउटकम है बेटा, that is salt बन रहा है साथ में, साथ में ही हम लोगों के पास जो है वो वाटर का फॉर्मेशन हो रहा है। तो this is the by product of the neutralisation reaction. I hope बेटा जी ये क्लियर है। नेक्स्ट स्लाइड पे जो है वो मैं मूव कर रहा हूं। अब बेटा इसके अंदर आपको किस चीज का ध्यान देना है, कुछ बेसिक टाइप्स के, मतलब कुछ टाइप्स के सॉल्ट्स जो है वो हम लोगों के पास प्रेजेंट है। <clears throat> सबसे पहला सॉल्ट है Acidic Salt. अब सोचने वाली बात है, अब ना मैं एक चीज आपको पहले डिस्कस कर लेता हूं। पहले बात करते हैं हम लोग strong acid की, और एक हम लोगों के पास क्या रहता है, weak acid जो है वो हम लोगों के पास रहता है। ऐसा एसिड जो बहुत ज्यादा अमाउंट ऑफ H positive हम लोगों के पास रिलीज करता है, ये लार्ज क्वांटिटी के अंदर जो है वो हम लोगों के पास अगर हो तो वो हम लोगों के पास एक strong acid वाली कैरेक्टरिस्टिक जो है वो रखता है। और अगर कोई एसिड, जैसे अगर मैं बात करूं CH3COOH की, ये हम लोगों के पास जो है वो एसिटिक एसिड है, इससे जो H positive release हो रहा है ये काफी ज्यादा लेसर अमाउंट में जो है वो रिलीज होगा एज कंपेयर टू HCl अगर मैं इसको देखूं। तो सोचने वाली बात है कि अगर एक एसिड ज्यादा H positive release कर रहा है और दूसरा बेस अगर जो हम लोगों ने लिया वो कम OH नेगेटिव रिलीज कर रहा है, तो सॉल्यूशन के अंदर जो है कुछ एसिडिक करेक्टर देखने को मिलेगा। जैसे फॉर एग्जांपल देखो, ये हमारे पास जो है वो एक strong acid वाली कैरेक्टरिस्टिक जो है वो रखता है, और ये जो है हमारे पास अमोनिया का, ये एक वीक बेस वाली कैरेक्टरिस्टिक्स जो है वो हम लोगों के पास रखता है। अब क्वेश्चन ये आता है, अब यहां से जो H positive release होंगे वो बहुत ज्यादा लार्ज क्वांटिटी के अंदर जो है वो हमारे पास रिलीज होंगे, जबकि यहां से जो OH नेगेटिव रिलीज होंगे वो बहुत ज्यादा लेस क्वांटिटी के अंदर जो है वो रिलीज होंगे। अब देखो जब न्यूट्रलाइजेशन बेटा हो रही है तो OH जो है वो H positive से कंबाइन करके हमारे पास वाटर का फॉर्मेशन करेगा, लेकिन उतने OH अब प्रेजेंट नहीं है सॉल्यूशन के अंदर जो सारे के सारे H positive को जो है वो न्यूट्रलाइज कर दें। क्यों? क्योंकि ये एक वीक बेस है। वीक बेस का मतलब है कि वो कम अमाउंट ऑफ OH नेगेटिव जो है वो रिलीज कर रहा है। इसका मतलब जो ज्यादा H positive already वहां पे प्रेजेंट है वो उसको पूरा अच्छे से न्यूट्रलाइज नहीं कर पाएगा, तो इसका मतलब सॉल्यूशन के अंदर कुछ H positive जो है वो रह जाएंगे। तो जो सॉल्ट का फॉर्मेशन हम लोगों के पास होगा, that particular salt is an Acidic salt जो है वो हम लोग उसको बोल देंगे। तो सॉल्ट जो है वो तीन टाइप्स के हैं। एक होता है बेटा हमारे पास Acidic Salt, जिसके बारे में जस्ट अभी हमने देखा है। नेक्स्ट पेज पे जो है वो हम लोग बात करेंगे Basic Salt की। एकदम यहाँ पे सिंपल कॉन्सेप्ट आपको क्या ध्यान देना है, देखो बेटा जो अब मैं बेस यूज कर रहा हूं that is a strong base, और यहाँ पे जो एसिड यूज कर रहा हूं that is a weak acid. अब strong base है तो OH नेगेटिव जो है वो लार्ज क्वांटिटी में प्रेजेंट है, weak acid है तो H positive एक स्मॉलर क्वांटिटी में प्रेजेंट है। H positive न्यूट्रलाइज करेगा OH को, लेकिन बेटा क्योंकि OH ज्यादा है तो H positive पूरा अच्छे से उनको न्यूट्रलाइज नहीं कर पाएगा। इसका मतलब कुछ ना कुछ OH नेगेटिव सॉल्यूशन के अंदर बच जाएंगे, जो कि हमारे सॉल्ट जो वहां से फॉर्म हो रहा है उसको थोड़ा सा एक बेसिक नेचर वाला जो है वो बना देंगे। क्यों? क्योंकि ऐसे सॉल्यूशन के अंदर OH नेगेटिव स्टिल प्रेजेंट है, क्योंकि H positive कम अमाउंट में थे, पूरा अच्छे से न्यूट्रलाइज नहीं कर पाए। OH नेगेटिव क्योंकि ज्यादा अमाउंट में थे तो वो अच्छे से न्यूट्रलाइज नहीं हो पाए, जिसकी वजह से जो सॉल्ट हम लोगों के पास बना बेटा वो एक Basic Salt जो है वो होगा। तो ऐसा सॉल्ट बेटा जो रिएक्शन ऑफ weak acid और strong base के साथ जो है वो बनता है, उसको हम लोग जो है वो अपने पास एक Basic Salt जो है वो बोल देते हैं। I hope बेटा जी ये क्लियर है आपको। नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे, अब बात हो रही है टक्कर की, जो एसिड है और बेस है दोनों जो है वो एकदम स्ट्रांग स्ट्रांग है, तो जितना हम लोगों के पास बेटा जी यहाँ पे OH नेगेटिव होगा उतना ही हम लोगों के पास H positive होगा, क्योंकि ये दोनों जो हम लोगों ने लिए हैं ये दोनों स्ट्रांग है। इसका मतलब जो H positive है पूरे तरीके से OH नेगेटिव को न्यूट्रलाइज कर देगा। क्यों? क्योंकि बहुत ज्यादा H positive है अगर प्रेजेंट तो बहुत ज्यादा ही OH नेगेटिव है उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए। तो हम लोगों के पास यहाँ पे जो है एक सॉल्ट का फॉर्मेशन हो रहा है, प्लस साथ में जो है वो वाटर का फॉर्मेशन हो रहा है। तो सॉल्ट जो कि एक strong acid और strong base से मिलके हम लोगों के पास बन रहा है, उसको हम लोग जो है वो Neutral Salt बोल देते हैं। I hope बेटा जी ये क्लियर है। अब आगे जो है वो हम लोग बात करेंगे कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हैं बेटा इन न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शंस की। ये रिएक्शंस जो भी न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शंस हैं जिसके अंदर देखो बेटा बेसिक कॉन्सेप्ट क्या है, H positive जो है वो हम लोगों के पास OH नेगेटिव से कंबाइन कर रहा है। अगर H positive OH नेगेटिव से कंबाइन कर रहा है तो हम लोगों के पास किस चीज का फॉर्मेशन हो रहा है, वाटर का फॉर्मेशन हो रहा है। याद रखो ये जो रिएक्शन है ये हम लोगों के पास एक exothermic reaction है। Exothermic reaction का मतलब क्या है कि ऐसी रिएक्शन में हीट जो है वो रिलीज हो रही है। तो जो भी हम लोगों के पास बेटा Neutralisation reaction अगर किसी भी बीकर के अंदर हम लोग करवा रहे हैं जिसके अंदर हम लोग strong acid और strong base जो है वो मिलाएं, तो हम लोगों के पास जो बीकर जिसके अंदर रिएक्शन हो रही है वो थोड़ा सा गर्म हो जाएगा। क्यों गर्म हो जाएगा बेटा? क्योंकि जो रिएक्शन है वो Neutralisation reaction है और इस रिएक्शन की खासियत जो है वो हम लोगों के पास क्या है कि ये रिएक्शन जो है वो exothermic in nature हम लोगों के पास रहती है। I hope बेटा जी ये क्लियर है। आगे देखो, due to the combination of H positive and OH negative, ये हम लोग बात कर चुके हैं। Neutralisation reaction के अंदर हम लोगों के पास वाटर का फॉर्मेशन रहता है और जनरली सॉल्यूशन जो है वो हम लोगों के पास क्या हो जाता है, न्यूट्रल हो जाता है, क्योंकि H positive OH negative acid bases combine करके वाटर बना रहे हैं तो ना तो H positive रहा ना OH नेगेटिव रहा, इसीलिए इस रिएक्शन का नाम जो है वो Neutralisation reaction हम लोगों ने लिख दिया। I hope बेटा जी ये क्लियर है। बाकी कॉन्सेप्ट्स जो है वो हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे।